जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के हमारी सेशन में। दोस्तों आज हम करने वाले हैं पटवारी परीक्षा के जो विगत वर्षों में पेपर हुए हैं उन सभी प्रश्नों के एनालिसिस करने वाले हैं। इस वीडियो में हम कंप्यूटर के भाग के जो प्रश्न थे उसका एनालिसिस करेंगे। अगली आने वाली वीडियोस में हम हिंदी भाषा के, अंग्रेजी भाषा के और छत्तीसगढ़, जीएस इन सभी का भी एनालिसिस करेंगे और साथ ही साथ उसके बाद हम आपके लिए फ्री टेस्ट सीरीज भी लेकर आएंगे हमारे इस चैनल पे। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही हम वीडियोस अपलोड करें उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और अपनी परीक्षा की तैयारी आप बहुत अच्छे से कर सकें। हम शुरू करेंगे 2016 के क्वेश्चन पेपर से, ठीक है। उसके बाद हम 2017-2019 के पेपर का एनालिसिस इसी वीडियो में करेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिए और पैटर्न को समझिए कि किस प्रकार के प्रश्न जो है व्यापम पूछता है और किस प्रकार के प्रश्नों के आने की संभावना है। कुछ प्रश्न जो है बार बार रिपीट होते हैं, उसका भी अंदाज़ा आपको लग जाएगा और आप अपनी परीक्षा की तैयारी और अच्छे से कर पाएंगे। तो जो प्रश्न था वो था कि एमपीजी किस तरह के फाइलों का फाइल इन्वेस्टेंशन है, ठीक है, एक्सटेंशन है। तो विकल्प है ऑडियो, इमेज, वीडियो या फ्लैश। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन सी, ठीक है, वीडियो। जो एमपीजी है वह जो है वीडियो का एक एक्सटेंशन है। फिर अगला प्रश्न था कि एक स्टोरेज लोकेशन में डेटा डालने की प्रक्रिया को कहा जाता है reading, writing, controlling, hand shaking. तो एक स्टोरेज लोकेशन में डेटा डालने की जो प्रक्रिया होती है उसको हम राइटिंग कहते हैं, ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। अगला जो प्रश्न था वो था निम्नलिखित में से कौन सा नॉन वोलेटाइल मेमोरी के नाम से जाना जाता है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर रहता वो रहता ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी, क्योंकि सीडी रोम, डीवीडी रोम और हार्ड डिस्क तीनों को नॉन वोलेटाइल मेमोरी के रूप में जाना जाता है, इसलिए हमारा जो उत्तर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किसमें मैग्नेटिक डिस्क की तुलना में अधिक डेटा एक्सेस करने की गति है? सीडी रोम, सीडी आरडब्ल्यू, डीवीडी या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं। दिए गए विकल्पों में से किसी में भी मैग्नेटिक डिस्क की तुलना में अधिक डेटा एक्सेस करने की गति नहीं होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न था वो था सर्च इंजन क्या है। सर्च इंजन क्या है? तो जो सर्च इंजन होता है वो होता है आपका एक प्रोग्राम जो वर्ल्ड वाइड वेब में दस्तावेजों की खोज करता है, ठीक है। सर्च इंजन में आपको पता ही होगा सबसे जो फेमस है वह है आपका गूगल। इसके अलावा जो याहू है वह भी एक सर्च इंजन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का आधारभूत कार्य नहीं है, ठीक है। उपर्युक्त प्रश्नों में हमने देखा हार्डवेयर से संबंधित प्रश्न थे। अब आगे जो पैटर्न है वो चेंज हुआ है, देखते हैं आप कौन सा प्रश्न पूछ रहा है। इसमें है कि निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का आधारभूत कार्य नहीं है। तो दिए गए विकल्पों में से जो हमारा सही उत्तर रहता वो है टेक्स्ट कॉपी करना।
इनपुट एक्सेप्ट करना और डेटा प्रोसेस करना, डेटा स्टोर करना, ये सभी कंप्यूटर के आधारभूत कार्य हैं, मुख्य कार्य हैं, ठीक है। लेकिन जो टेक्स्ट कॉपी करना है वो कंप्यूटर का बेस फंक्शन या मूलभूत कार्य नहीं है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सभी आउटपुट डिवाइसों का एक समूह है? निम्नलिखित में से कौन सा सभी आउटपुट डिवाइसों का एक समूह है? तो दिए गए विकल्पों में से जो हमारा सही उत्तर रहता है वो रहता ऑप्शन डी, प्लॉटर, प्रिंटर और मॉनिटर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक निर्गम या आउटपुट कागज के मुद्रण हेतु वह प्रिंटर जो प्रकाश किरण का प्रयोग करता है और स्याही के कण कागज पर संचारित होते हैं, उसे सबसे अच्छा वर्गीकृत किया जाता है, उसे सबसे अच्छा वर्गीकृत किया जाता है। तो इसका सही उत्तर रहता है ऑप्शन सी, लेजर प्रिंटर के रूप में उसे सबसे अच्छा जो है वर्गीकृत या जो है उसको कैटेगराइज्ड किया जाता है। अगला जो प्रश्न है वह है, निम्नलिखित में से कौन से सिर्फ लाइन प्रिंटर के ग्रुप हैं? सिर्फ लाइन प्रिंटर के ग्रुप बताने हैं आपको दिए गए विकल्पों में से। तो दिए गए विकल्पों में से जो सिर्फ लाइन प्रिंटर के ग्रुप है वह है drum printer, chain band printer, ठीक है, ड्रम प्रिंटर या फिर चैन बैंड प्रिंटर, ये जो है सिर्फ और सिर्फ लाइन प्रिंटर के ग्रुप हैं। आगे देखते हैं, वह प्रिंटर जिस पर कैरेक्टर या अक्षर किसी मैकेनिकल इम्पैक्ट के बिना बनते हैं उसे कहते हैं। वह प्रिंटर जिस पर कैरेक्टर या अक्षर किसी मैकेनिकल इम्पैक्ट के बिना बनते हैं उसे क्या कहते हैं? तो इस प्रकार के प्रिंटर को हम नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कहते हैं, ठीक है। बिना किसी कैरेक्टर या अक्षर के जो मैकेनिकल इम्पैक्ट होते हैं उसको हम क्या कहते हैं? नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कहते हैं। ये जो आपने देखे तीन चार प्रश्न जो थे वो प्रिंटर से संबंधित थे। अब आगे फिर क्वेश्चन चेंज हुए हैं। तो मुख्य जो है कंप्यूटर में आपको हार्डवेयर, प्रिंटर, सॉफ्टवेयर या ऑपरेटिंग सिस्टम जो होते हैं इनमें से कुछ ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इन पर थोड़ा विशेष ध्यान दीजिएगा। खैर हम कंप्यूटर की अलग से एक टेस्ट सीरीज लेकर आएंगे जो आपको परीक्षा में काफ़ी मदद करेगा छात्रावास अधीक्षक और पटवारी की परीक्षा के लिए। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है पूछा है, तो इसका सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन सी, ओपन सोलारिस। ये क्या है? एक एप्लीकेशन है, ना कि ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। और जो लिनक्स है, विंडोज़ है, ये क्या है? एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। अगला देखते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम एडिटर्स और डिबगर्स आते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम, एडिटर्स और डिबगर्स आते हैं, तो इसका जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन ए, सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आते हैं ये सब। ऑपरेटिंग सिस्टम, एडिटर्स और डिबगर्स जो है वो किसमें आते हैं? सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आते हैं। आगे बढ़ते हैं, ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में निम्नलिखित में से कौन से सही हैं? ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में निम्नलिखित में से कौन से सही है पूछा है, ठीक है। तो दिए गए विकल्पों में से जो हमारा सही उत्तर रहता है वो रहता है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। उबंटू, स्यूज, मैनुड्रिवा और डेबियन, ये सभी क्या है? ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम का एक भाग है। आगे देखते हैं, अगला है ए टू, फिर यहाँ पे आपको एक निशान दिया गया है रेशियो का, और ए फोर इंगित करता है। तो ये जो सिंबल है वो किसको इंगित करता है? तो यह जो सिंबल है वो इंगित करता है सेल ए टू से सेल ए फोर तक को, ठीक है।
आगे देखते हैं, कीबोर्ड से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, एक पैराग्राफ इंडेंट बढ़ाने के लिए खालिस्तान शॉर्टकट की का प्रयोग करें। ठीक है, ये भी कीबोर्ड से क्वेश्चन है। एक पैराग्राफ इंडेंट बढ़ाने के लिए खालिस्तान शॉर्टकट की का प्रयोग करें, तो इसका उत्तर तो आपको पता ही होगा, अगर आपने कंप्यूटर थोड़ा बहुत पढ़ा है तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन डी, कंट्रोल एम रहेगा। ठीक है, आगे देखते हैं, वेरिफिकेशन की प्रक्रिया है, तो वेरिफिकेशन की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो वेरिफिकेशन की जो प्रक्रिया है उसको हम कहते हैं ऑथेंटिकेशन की। ठीक है, यह एक ऑथेंटिकेशन प्रोसेस होता है जिसमें किसी भी व्यक्ति का जो है वेरिफिकेशन किया जाता है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एड्रेस हर रोज़ नहीं बदलता है? कौन जो है एड्रेस हर रोज़ नहीं बदलता है? तो दिए गए विकल्पों में से जो सही उत्तर रहेगा हमारा वो रहेगा आपका कॉमन नेम और नंबर। ये जो है हमेशा एड्रेस नहीं बदलते हैं, बाकी आपका जो स्टैटिक आईपी है, डायनेमिक आईपी है या यूनिक आईपी है वो एड्रेस बदलते रहते हैं। अगला देखते हैं, अब 2017 के जो प्रश्न थे उसको हम करने वाले हैं। 2016 के प्रश्नों के उत्तर हमने देखे। ठीक है, पहला जो प्रश्न था वो था कि एनिमेशन क्या है। एनिमेशन क्या है? तो जो एनिमेशन है वो होता है आपका स्थिर चित्रों को गति देना। स्थिर चित्रों की, स्थिर चित्रों को गति देने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? एनिमेशन कहते हैं। अगर आपके पास, आपके फ़ोन में गूगल फोटोज़ होगा तो आप उसमें देख सकते हैं, आपके पास कई बार एनिमेशन वो ऑटोमेटिक बना के देता है, स्थिर चित्रों को एक एनिमेटेड फॉर्म में आपको डिज़ाइन करके देता है, तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यह एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है, यह एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है। तो दिए गए विकल्पों में से हमारा सही उत्तर रहेगा ऑप्शन डी, पाइथन। ठीक है, यह एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है। अगला देखते हैं, ब्राउजिंग वेबसाइट के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है? ब्राउजिंग वेबसाइट के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है? तो इसका सही उत्तर रहेगा option B, H T T P का। एच टी टी पी का जो है उपयोग किया जाता है आपका ब्राउजिंग प्रोटोकॉल के लिए। आगे देखते हैं, इंटरनेट में आईपी एड्रेस को कहते हैं, इंटरनेट में आईपी एड्रेस को कहते हैं इंटरनेट प्रोटोकॉल। ठीक है, ये एकदम इजी क्वेश्चन था। इंटरनेट में आईपी एड्रेस को क्या कहते हैं? इंटरनेट प्रोटोकॉल कहते हैं। तो आपको पता ही होगी पटवारी में जो परीक्षा, पटवारी की जो परीक्षा है उसमें ट्वेल्थ बेसिस पे क्वेश्चन आते हैं। ये ज़्यादा हार्ड नहीं रहता है, बस क्या है कि कंपटीशन थोड़ा बढ़ जाता है। इस बार के पोस्ट में आप देख ही सकते हैं कि हर ज़िले में हर कैटेगरी के लिए लगभग दो से तीन ही पोस्ट रखे गए हैं, तो कंपटीशन थोड़ा ज़्यादा रहेगा, क्वेश्चन हार्ड नहीं रहेगा, बस कंपटीशन ज़्यादा होने की वजह से जो Cut off है वो थोड़ा ज़्यादा जा सकता है और क्वेश्चन तो थोड़ा ईजी रहेगा। तो अगर आप थोड़ी बहुत और मेहनत अच्छे से कर लेते हैं तो आपका रिजल्ट होने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो सभी अच्छे से तैयारी कीजिए, सभी का रिजल्ट होना चाहिए ऐसा हम उम्मीद रखते हैं। आगे देखते हैं, अगला जो प्रश्न है, निम्न में से कौन सा प्रोग्राम एक सर्च इंजन नहीं है? निम्न में से कौन सा प्रोग्राम एक सर्च इंजन नहीं है? तो दिए गए विकल्पों में जो सही उत्तर रहता है वो रहता है आपका ओपेरा। ओपेरा एक सर्च इंजन नहीं है, बाकी जो बिंग है, गूगल है, याहू है, ये सभी एक सर्च इंजन के अंतर्गत आते हैं। एम एस एक्सेल सॉफ्टवेयर के सेल में एक फार्मूला लिखने हेतु खाली स्थान चिन्ह का उपयोग किया जाता है। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन डी, इक्वल का जो है यूज़ किया जाता है फार्मूला लिखने के लिए। आगे देखते हैं, यूएस की संस्था एमआईटी ने 2016 में प्रिंट की नई तकनीक विकसित की है, जिसे कहते हैं। एमआईटी ने 2016 में प्रिंट की एक नई टेक्निक जो विकसित की थी उसको क्या कहते हैं? तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन ए, 4D printing कहते हैं उसको। 1986 में विकसित किया गया कंप्यूटर वायरस जो कि स्टोरेज मीडिया के बूट सेक्टर को प्रभावित करता है, जिसे एमएस डॉस फैट सिस्टम में से फॉर्मेट किया गया है, वह क्या है? तो उसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन बी, ब्रेन। ठीक है, आगे देखते हैं, एक टेराबाइट मेमोरी बराबर क्या होता है? तो एक टेराबाइट मेमोरी बराबर होता है आपका एक हज़ार चौबीस गुणा एक हज़ार चौबीस गुणा एक हज़ार चौबीस गुणा एक हज़ार चौबीस बाइट्स। इस तरीके से हमारा सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। ठीक है, अगला प्रश्न था, किस डिवाइस में डाटा को स्टोर करने के बाद उसमें परिवर्तन नहीं कर सकते व हटा नहीं सकते? ठीक है, किस डिवाइस में डाटा को स्टोर करने के बाद उसमें परिवर्तन नहीं कर सकते और उसे हटा भी नहीं सकते? तो इस प्रश्न का सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन डी, टेप ड्राइव में आप डाटा को एक बार स्टोर कर लेते हैं तो उसको आप परिवर्तित नहीं कर सकते और हटा भी नहीं सकते। अगला प्रश्न है, X D picture card digital camera के लिए मेमोरी कार्ड है। एक्स डी का तात्पर्य क्या है? एक्स डी का आपको फुल फॉर्म बताना है यहाँ पे। ठीक है, तो दिए गए विकल्पों में से जो एक्स डी का फुल फॉर्म रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन बी, एक्सट्रीम डिजिटल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा सॉफ्टवेयर एक free open source operating system software है? निम्न में से कौन सा सॉफ्टवेयर एक free open source operating system software है? आपने 2016 के भी प्रश्नों में देखा होगा कि जो सॉफ्टवेयर हैं या ओपन ओपन सोर्स, इन सभी से ऑपरेटिंग सिस्टम से काफ़ी सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम, कीबोर्ड और सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर से ये मेन पोर्शन रहते हैं कंप्यूटर के, जिससे प्रश्न काफ़ी बार बनते हैं। तो उसकी तैयारी आप थोड़ी ज़्यादा कीजिएगा ताकि आपके परीक्षा में रिजल्ट और अच्छे से हो सके। एक एक नंबर अभी वैल्यू रखता है क्योंकि पोस्ट कम है, कंपटीशन ज़्यादा है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन डी, उबंटू। ठीक है, अगला देखते हैं, यू एम एस वर्ड सॉफ्टवेयर में कितने प्रकार के पेज ओरिएंटेशन उपलब्ध हैं? एम एस वर्ड सॉफ्टवेयर में कितने प्रकार के पेज ओरिएंटेशन उपलब्ध हैं? तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन बी, दो प्रकार के। थर्मल प्रिंटर में उपयोग होता है, थर्मल प्रिंटर में क्या उपयोग होता है? तो थर्मल प्रिंटर में जो रहेगा इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं, न रिबन न इंक न पाउडर। ठीक है, ये तीनों उपयोग नहीं होते हैं। अब क्या उपयोग होता है इसका उत्तर आप हमें कमेंट करके बताइएगा ताकि थोड़ा पता चलेगा कि आपकी तैयारी कैसी है, आगे हम आने ताकि हम आगे जो सीरीज़ लाने वाले हैं उसमें आपकी तैयारी और अच्छे से करा सकें। अगला प्रश्न है, एक पीओएस मशीन हेतु निम्न में से क्या सही है? तो एक पीओएस मशीन हेतु निम्न में से क्या सही है? तो ये जो है मुद्रा रहित या कैशलेस लेन देन करता है, पॉइंट ऑफ सेल करता है, डिजिटल पेमेंट भी करता है। तो इस तरीके से उपयुक्त डी हमारा ऑप्शन डी जो है सही उत्तर रहेगा।
अगला प्रश्न है, वेबसाइट निर्माण हेतु फ्री ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। वेबसाइट निर्माण हेतु फ्री ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर क्या है? तो इसका सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन ए, पीएचपी जो है वेबसाइट निर्माण हेतु फ्री ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन से प्रिंटर से प्रिंट प्राप्त करने हेतु फोटोकॉपी तकनीक का उपयोग किया जाता है? तो दिए गए विकल्पों में से जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा हमारा ऑप्शन बी, लेज़र प्रिंटर। ठीक है, अगला देखते हैं, खाली स्थान में फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम को छोटे छोटे स्पेक्ट्रम में विभाजित किया जाता है और प्रत्येक उपभोक्ता में बांट दिया जाता है। तो इसका सही उत्तर रहेगा आपका option C, F D M A. ठीक है, आगे बढ़ते हैं, गणितीय प्रस्तुतिकरण से ध्वनि उत्पन्न करने वाला हार्डवेयर कौन सा है? गणितीय प्रस्तुतिकरण से ध्वनि उत्पन्न करने वाला हार्डवेयर कौन सा है? तो इसका सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन ए, साउंड सिंथेसाइजर। ठीक है, एक फाइल जिसमें अपेक्षिक रूप से स्थायी डाटा रहता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको हम कहते हैं मास्टर फाइल। ठीक है, बहुत लोगों ने इसका उत्तर ऑप्शन डी लिया होगा, सीक्वेंशियल फाइल, तो ये भी सही है, ये दोनों उत्तर सही हैं। तो ये प्रश्न विलोपित हुआ था, लेकिन इसका आप अगर ज़्यादा जो है स्ट्रॉन्ग आंसर लेना चाहते हैं तो मास्टर फाइल रहेगा। आगे देखते हैं, अब हम 2019 का जो परीक्षा हुआ था पटवारी का, उसके प्रश्नों के जो है एनालिसिस करने वाले हैं कंप्यूटर भाग का। आगे आने वाली वीडियोस में हम सभी जो पार्ट हैं छत्तीसगढ़ जी के हैं, हिंदी, इंग्लिश और करंट अफेयर्स या जीएस के जो गणित रीजनिंग भी थे, उन सभी को हम सॉल्व कराएंगे। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और अपनी परीक्षा की तैयारी बहुत अच्छे से करते रहिए। जो प्रश्न था, पहला प्रश्न वो था, इंटरनेट द्वारा उपयोग किए जाने वाला संचार प्रोटोकॉल है। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन सी, टीसीपी या आईपी। ठीक है, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी वेबसाइट आपको स्थानीय दुकानों दुकानों का विवरण देगी? तो इसका उत्तर आपको विकल्प देखते ही पता लग जाएगा। इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन सी। ठीक है, local shops dot com, W W W dot local shops dot com. आगे देखते हैं, एक तकनीक जिसमें एक प्रोग्राम आईपी प्रसारण एड्रेसिंग ऑपरेशन का दुरुपयोग करके एक नेटवर्क पर हमला करता है, वो क्या कहलाता है? तो इसका सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन ए। ठीक है, उसको हम कहते हैं इस स्मर्फिंग कहते हैं। एक तकनीक जिसमें एक प्रोग्राम आईपी प्रसारण एड्रेसिंग ऑपरेशन का दुरुपयोग करके एक नेटवर्क पर हमला करता है, उसको हम क्या कहते हैं? स्मर्फिंग कहते हैं। ठीक, एक कंप्यूटर वायरस जो आमतौर पर खुद ही अन्य कंप्यूटर प्रोग्राम पर हमला करता है, एक कंप्यूटर वायरस जो आमतौर पर खुद ही अन्य कंप्यूटर प्रोग्राम पर हमला करता है, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं ट्रोजन हॉर्स। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न था कि वीजीए का पूर्ण रूप या फुल फॉर्म आपको बताना है। तो वीजीए का जो फुल फॉर्म रहेगा वो रहेगा आपका वीडियो ग्राफिक्स एरे। ठीक है, ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहता। निम्नलिखित में से कौन सा एक इमेज फाइल फॉर्मेट नहीं है? इमेज फाइल फॉर्मेट नहीं है, तो इसका सही उत्तर रहेगा option A dot I M G. ठीक है, बाकी जो पी एन जी, टिफ और जे पी जी है वो इमेज फाइल फॉर्मेट है। एक टी बी बराबर क्या होता है? तो दिए गए हैं विकल्प ten power three G B, ten power six M B या टेन पावर नाइन के बी। तो एक टी बी बराबर होता है उपर्युक्त सभी। ठीक है, उपर्युक्त सभी रहेगा इसका उत्तर। आप किसी को भी एक टी बी के इक्वल में ले सकते हैं, सभी की वैल्यू सेम है। अगला देखते हैं, डिस्क संरचना के बारे में क्या सही है? डिस्क संरचना के बारे में क्या सही है? तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन बी। ठीक है, माफ़ कीजिएगा ऑप्शन डी, सिलेंडर, ट्रैक और सेक्टर। ट्रैक जो है सेक्टर से थोड़ा बड़ा होता है, इसलिए इसका ऑप्शन डी रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक गूगल का प्रोडक्ट नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक गूगल का प्रोडक्ट नहीं है? तो इसका उत्तर तो आपको पता ही होगा, एंड्रॉयड, क्रोम और जीमेल जो है गूगल के प्रोडक्ट है और जो आईओएस है वो एप्पल का प्रोडक्ट है। ठीक है, तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। यूट्यूब के गुणों के बारे में क्या गलत है? तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन बी, यूट्यूब जो है वीडियो एनालिसिस नहीं करता है। बाकी जो है आपका कि वीडियो अपलोड करना, वीडियो डाउनलोड करना, वीडियो सर्च करना, ये सभी काम जो है यूट्यूब के होते हैं। अगला प्र, अगला प्रश्न देखते हैं, रोबोटिक का ज़्यादा इस्तेमाल किस क्षेत्र में होता है? ज़्यादा इस्तेमाल, ये नहीं पूछ रहा है कि रोबोटिक का इस्तेमाल किस क्षेत्र में होता है, इसमें पूछ रहा है कि रोबोटिक का इस्तेमाल ज़्यादा किस क्षेत्र में होता है। तो दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर रहेगा ऑप्शन डी, फार्मिंग के क्षेत्र में रोबोटिक का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है दिए गए विकल्पों में से। कुकिंग के क्षेत्र में भी रोबोटिक का इस्तेमाल होता है, मैन्युफैक्चरिंग मैन्युफैक्चरिंग में भी होता है और टीचिंग में भी होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा फार्मिंग में होता है, इसलिए हमने ऑप्शन डी जो है सही उत्तर लिया है। ठीक है, अगला देखते हैं, स्टोर में हर बेचने वाले उत्पाद पर छपे हुए यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड को पढ़ने के लिए उपयोग में आने वाला उपकरण क्या कहलाता है? तो इसका सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन डी, प्रिंटर कहलाता है। अब आप कहेंगे कि बार कोड रीडर क्यों नहीं होता? तो बार कोड रीडर जो है सिर्फ बार कोड को रीड करता है, लेजर लाइट भी बार कोड को रीड करता है और स्पाई कैम भी बार कोड को ही रीड करता है, लेकिन जो प्रिंटर होता है वो यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड को भी रीड करता है, इसलिए ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न देखते हैं, कंप्यूटर का कौन सा भाग प्रोसेसर को बाकी हार्डवेयर से जोड़ता है? कंप्यूटर का कौन सा भाग प्रोसेसर को बाकी हार्डवेयर से जोड़ता है? तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन ए, मदरबोर्ड। ठीक है, अगला देखते हैं, कंप्यूटर सिस्टम को नियंत्रित करने वाले प्रोग्राम का क्या नाम है? कंप्यूटर सिस्टम को नियंत्रित करने वाले प्रोग्राम का नाम क्या है? तो इसका सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन सी, सॉफ्टवेयर रहेगा। ठीक है, अगला देखते हैं, इंकजेट प्रिंटर एक इमेज को कैसे प्रिंट करता है? इंकजेट प्रिंटर एक इमेज को कैसे प्रिंट करता है? तो इसका सही उत्तर रहेगा कैरेक्टर की स्प्रे प्रिंटिंग से। ठीक है, इंकजेट प्रिंटर जो है इमेज को कैरेक्टर की स्प्रे प्रिंटिंग के थ्रू प्रिंट करता है। अगला देखते हैं, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का दूसरा नाम क्या है? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का दूसरा नाम क्या है? तो इसका दूसरा नाम है impact printer. Dot matrix printer को हम इम्पैक्ट प्रिंटर भी कहते हैं। अगला देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? नहीं है पूछ रहा है, तो इसका सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन डी ओरेकल। ओरेकल जो है एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, बाकी विंडोज़, लिनक्स और डॉस जो है एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। निम्न में से कौन सा सिंगल यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम है? सिंगल यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम पूछ रहा है आपसे, तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन डी, ए और सी दोनों जो हैं एक सिंगल यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम है। यूनिक्स जो है एक मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। ठीक है, अगला देखते हैं, एमएस ऑफिस सॉफ्टवेयर ग्रुप के साथ कौन सा स्प्रेडशीट एप्लीकेशन आता है? क्या पूछ रहा है? एमएस ऑफिस सॉफ्टवेयर ग्रुप के साथ कौन सा स्प्रेडशीट एप्लीकेशन आता है? तो इसका सही उत्तर रहेगा आपका ऑप्शन बी, एमएस एक्सेल आता है उसके साथ। ठीक है, साधारणतः फुटर कहाँ पर प्रिंट होता है? फुटर कहाँ पर प्रिंट होता है? तो फुटर जो है सभी पृष्ठों पर प्रिंट होता है, केवल एक पृष्ठों पर प्रिंट नहीं होता, सभी पृष्ठों पर फुटर जो है प्रिंट होता है अगर आप अपने एम एस वर्ड में उस फुटर फाइल को सेलेक्ट करते हैं तो। इस प्रकार से हमने जो 2016, 2017 और 2019 के जो कंप्यूटर भाग के प्रश्न थे उनका एनालिसिस किया। अगली आने वाली वीडियोस में हम जो लैंग्वेज हैं हिंदी, इंग्लिश और छत्तीसगढ़, जीएस, गणित, रीजनिंग, इन सभी का भी एनालिसिस करेंगे। तो जुड़े रहिए हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप अपनी परीक्षा की तैयारी बहुत अच्छे से कर सकें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद।